दोस्तों, ये जो वीडियो है इससे पहले वाली वीडियो का सेकंड पार्ट है। इसमें मैं आप लोगों को क्वेश्चन का जवाब देने वाला हूं। तो यहाँ पर हम पहला क्वेश्चन लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप में से किसी भाई ने पूछा है, हेलो सर, मेरा आजाद वीजा है, मैं घर आया हूँ, पाँच मंथ से ज्यादा हो चुका है, क्या मैं अभी जा सकता हूँ प्लीज? तो इसका जवाब है कि आप बिल्कुल जा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर आपको छह महीना से ज्यादा गुजर चुका है तो फिर जाने के लिए आपको एंट्री परमिट चाहिए, जो कि आपकी कंपनी की तरफ से मिलेगा। अगर आपको छह महीना नहीं हुआ है तो छह महीना से पहले आप किसी वक्त भी जा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन आपको यहाँ पर यह बात भी याद रखनी होगी कि वहां जाने के बाद में आपको काम मिलेगा या नहीं मिलेगा, इस बात को जरूर ध्यान में रखिएगा। ऐसा ना हो कि आप वहां पर चले जाते हैं, आप लोगों को वहां पर काम नहीं मिलता है तो फिर वहां पर आप लोग परेशान हो जाएंगे। दोस्तों, आज का जो अगला कमेंट आप यहाँ पर देख सकते हैं, इस भाई का कहना है कि भाई जून दो हज़ार बाईस से अक्टूबर दो हज़ार तेईस चल रहा है, अभी तक एक रियाल नहीं दिया है, बहुत परेशान है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। यहाँ पर मैं कहना चाहूंगा कि भाई आपको जो बता रहे हैं जून दो हज़ार बाईस से लेकर के अक्टूबर, यानी कि आपको जो है एक साल से ज्यादा हो चुका है, आपको यहाँ पर एक साल से एक रियाल भी नहीं मिला है, तो आप क्या कर रहे हैं? तो आपको बहुत पहले ही लेबर मिनिस्ट्री में कंप्लेन जाकर करना चाहिए। अगर नहीं किया है तो अभी जाकर के आप लेबर मिनिस्ट्री में कंप्लेन करें। आपकी जितने भी सैलरी है, जो भी बोनस है, सारी चीज आप किसी टाइपिंग सेंटर में जाकर के कंप्लेन लेटर लिखवा लें, उसमें सारी चीज को मेंशन करें, उसके बाद आप लेबर मिनिस्ट्री जाकर के कंप्लेन करें। दोस्तों, इस वीडियो के अगले सवाल में आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप में से किसी भाई ने पूछा है, भाई मेरा आईडी खलास है, मेरे को दो हज़ार रियाल मांगता है आईडी का, मैं क्या करूं, केस करूं या लेबर कोर्ट जाऊं, भाई मेरा आईडी खलास होने वाला है। इस भाई ने यहाँ पर यह चीज नहीं बताया है कि आपका जो वीजा फ्री वीजा है या ये कि कंपनी वीजा है। अगर आप फ्री वीजा में काम करते हैं तो फ्री वीजा वालों को आईडी रिन्यू करने के टाइम में कंपनी वालों को पैसा देना पड़ता है। अगर आप फ्री वीजा में काम कर रहे हैं तो ये जो आपने दो हजार रियाल के यहाँ जो आपने शिकायत किया है, ये शिकायत आपका बजा नहीं है, मतलब कि आप गलत शिकायत कर रहे हैं। फ्री वीजा लेने का मतलब ही यही होता है कि आप कंपनी को हर साल जो है एक फिक्स अमाउंट देंगे बाहर में रहकर काम करने के बदले। अगर आपका वीजा कंपनी का वीजा है, आप कंपनी के अंडर में रहकर काम कर रहे हैं, तो फिर कंपनी वाले को ये हक नहीं बनता है कि इकामा के रिन्यू करने के टाइम में आपसे पैसा ले। अगर आप कंपनी वीजा में काम कर रहे हैं कंपनी के अंडर में, अगर फिर भी कंपनी वाला आपसे दो हजार रियाल मांग रहा है तो इस सूरत में आप लेबर मिनिस्ट्री में जाकर कंप्लेन करें। यहाँ पर अगर आप रीजन बता देते कि कंपनी वाला आपसे जो है दो हजार रियाल क्यों मांग रहा है, अगर ये चीज आप जो है साफ तौर पर क्लियर करके बता देते तो मुझे जवाब देने में और भी आसानी हो जाती। यहाँ पर मैं एक और चीज क्लियर कर दूं, वो ये कि कतर में फ्री वीजा नाम की कोई चीज नहीं होती है, सब जो है कंपनी या ये कि पर्सनल का वीजा होता है, फ्री वीजा नाम की कोई चीज नहीं होती है। कंपनी वाले को कोई हक नहीं बनता है कि वो वर्कर से कतर रूल के हिसाब से कंपनी वाले को वर्कर का इकामा रिन्यू करने के टाइम में एक रियाल भी नहीं लेना चाहिए। दोस्तों, यहाँ पर अगला कमेंट आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप में से किसी भाई ने लिखा है, भाई अगर कंपनी ने वेकेशन नहीं भेजा तो उसके खिलाफ कंप्लेन कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल कंप्लेन कर सकते हैं। मान लीजिए कंपनी वाले ने आपके साथ जो एग्रीमेंट किया है उस एग्रीमेंट में लिखा है कि आपको हर साल छुट्टी मिलेगी या ये कि आपको दो साल के बाद में छुट्टी मिलेगी। अगर कंपनी वाले इस एग्रीमेंट को फॉलो नहीं करते हैं, दो साल खत्म होने के बाद भी आपको कंपनी वाले घर नहीं जाने देते हैं, आपको छुट्टी में नहीं भेजते हैं, तो आप लेबर मिनिस्ट्री में जाकर कंप्लेन कर सकते हैं। आज के लास्ट सवाल में यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप में से किसी भाई ने पूछा है, सर मुझे कतर आए हुए दो महीना हुआ, काम सही नहीं मिला, मैं घर जाना चाहता हूँ, वीजा कॉपी और पासपोर्ट है, घर जा सकता हूँ। आपने यहाँ पर बताया है कि आपका इकामा नहीं लगा है, आपके पास में वीजा है, तो इकामा लगने से पहले अगर कोई वीजा होल्डर घर जाना चाहे तो उसको एग्जिट परमिट की जरूरत पड़ती है। इकामा लगने के बाद में एग्जिट परमिट की जरूरत नहीं पड़ती है। यहाँ पर मैं आपको सजेशन देना चाहूंगा कि अभी कतर के हालात बहुत ज्यादा खराब हैं, तो आप वहाँ पर कॉम्प्रोमाइज करके जो भी काम मिल रहा है दुख और तकलीफ उठा करके काम को कीजिए, क्योंकि आप कतर से जब बाहर जाएंगे तो फिर आपको कतर आने के लिए बहुत सोचना पड़ेगा, बहुत ज्यादा खर्च लगेगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, हम जल्द ही मिलते हैं किसी नई वीडियो में। इस वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।